कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं परम गुरु भक्त परिवार।
उपस्थित महानुभावों, दस लक्षण पर्व समापन की दौर में चल रहा है। पर्युषण पर्व का प्रारंभ क्षमा धर्म से प्रारंभ हुआ था और समापन क्षमा वाणी के माध्यम से हो रहा है। क्षमा वीरस्य भूषणम, क्षमा वीर पुरुषों का आभूषण है। कायर पुरुष अपने जीवन में वे कभी क्षमा नहीं करते हैं। क्षमा वो करते हैं जिसका हृदय सरल होता है, वही क्षमा मांगता है और वही सबको क्षमा कर देता है। क्षमा मांगना सरल है, किंतु क्षमा कर देना बहुत कठिन बात है। जहाँ व्यक्ति के मन में किसी प्रकार का विकारी परिणाम शत्रु को देख कर के नहीं आता है, तो समझना उसके उत्तम क्षमा अपने आप हो गई। जहाँ क्षमा करने से प्राणी का वैर भाव नाश को प्राप्त हो जाता है, मित्रता बढ़ जाती है और उसके चेहरे पर मुस्कुराहट दिखाई देती है। सब लोग उसके मित्र बन जाया करते हैं और सब उसके पास में आना जाना शुरू कर देते हैं। क्षमा का इतना प्रभाव व्यक्ति के जीवन में दिखाई देता है। हम देखते हैं कि गन्ना मीठा होता है, गन्ना मीठा होता है और गन्ने की राब उससे भी मीठी हुआ करती है और उस राब से भी अधिक मीठी चीनी हुआ करती है, चीनी से भी अधिक मीठा शर्करा होती है और शर्करा से भी अधिक मीठा अमृत होता है और अमृत से भी अधिक मीठा जो है वह जिनवाणी होती है और जिनवाणी से भी अधिक मीठा गुरुवाणी होती है और गुरुवाणी से भी अधिक मीठा क्षमावाणी होती है।
इसलिए अपने जीवन में क्षमा वाणी का बहुत बड़ा महत्व है। ये क्षमा वाणी हर प्राणियों के जीवन में आती है, क्योंकि इंसान अपने जीवन में विभाव को बहुत देर तक प्राप्त नहीं कर सकता है, उसे अपने स्वभाव में आना ही पड़ता है। जब तक स्वभाव में नहीं आता है तब तक उसे अपने जीवन में वह क्षमा स्वभाव को अपने जीवन में प्राप्त नहीं कर सकता है। क्षमा वाणी का मतलब होता है कि साल भर का हिसाब किताब बराबर कर लेना। अब जो है नए बहे खाते तो होंगे, लेकिन उसमें बैलेंस शीट पुरानी नहीं होगी। जहां गाली का जवाब व्यक्ति गोली से देना चाहता है, लेकिन जहां पर गाली का जवाब यदि गोली से दिया जाता है तो वह अपने जीवन में कभी क्षमा भाव को अपने जीवन में धारण करना कठिन हो जाता है। लेकिन यदि जीव किसी के ऊपर आक्रमण करता है, चाहे कितनी शत्रुता बांधता है, चाहे कितना वेर बांधता है, लेकिन अंत में उसे अपने जीवन में क्षमा भाव को लाना ही पड़ता है। और इसके प्रत्यक्ष उदाहरण हमारे सामने हैं कि कमठ ने अपने भाई के साथ में कितना वेर बांधा, कितना वेर बांधा, दस भव तक एक तरफा वेर उनका चला आ रहा था। और जो है पार्श्वनाथ की आत्मा ने प्रत्येक भाव में क्षमा भाव को ही धारण किया, जिसके कारण वे अपने जीवन में केवल अवस्था को प्राप्त हो गए और कमठ को अंत में जो है अपने जीवन के अंदर हार खाना पड़ी और अंत में पार्श्वनाथ भगवान के समोसरण में जाकर के उसने अपने अपराधों की क्षमा मांगी और अपने जीव का उद्धार कर लिया। महानुभाव, जहां गाली का जवाब गोली से देना ये अनाड़ी का काम होता है, और गोली का जवाब गीत से देना ये जो है सज्जनों का काम होता है। बस यही जो है क्षमा वाणी का काम है। हम देखते हैं कि इंसान के जीवन में क्रोध आता है, लेकिन ये क्रोध जो है तात्कालिक पागलपन का काम करता है। जब व्यक्ति क्रोध करता है, गुस्सा करता है, तो उसके ऊपर पागल का भूत सवार हो जाता है। और जब पागल का भूत सवार होता है तो उसे अपने जीवन में आगे पीछे आजू बाजू कुछ भी नहीं दिखाई देता है। वह अपने जीवन में निरंतर जो है पागल की तरह चेष्टा करता रहता है, नाना प्रकार के अनर्थों को अपने जीवन के अंदर जन्म दे देता है। अपन देखते हैं कि अपने क्रोध को कैसे शांत करें।
दूध उबल रहा है, उस दूध को शांत करने के दो ही तरीके हैं। एक तो जो है उस दूध को शांत करने के लिए उसके ऊपर जो है ठंडा पानी डाल दो, उसका छिड़काव कर दो, दूध, दूध जो है वह शांत हो जाएगा। या फिर नीचे से लकड़ी को, अग्नि को हटा लो, गैस बंद कर दो, दूध अपने आप शांत हो जाएगा। इसी प्रकार से जब इंसान के जीवन में किसी प्रकार का क्रोध आता है तो क्रोध आते समय उसके शांत करने के दो ही तरीके हैं। एक तो वह अपने जीवन में मौन को धारण कर ले, किसी प्रकार का उत्तर नहीं दे, और दूसरा जो है उस स्थान को छोड़ देना, उस स्थान से हट जाना, क्योंकि व्यक्ति क्रोध कितना करेगा, घंटा आधा घंटा, इससे ज़्यादा क्रोध नहीं कर सकता है। क्योंकि यदि सामने वाला बोलता रहेगा, वो दो बात कहेगा, तुम चार बोलोगे, वो चार बोलेगा, वो छह बोलेगा, वो आठ बोलेगा, दस बोलेगा। इस प्रकार से जो है वाद विवाद बढ़ता चला जाता है और क्रोध के आवेश में आकर के व्यक्ति न जाने क्या क्या बोल जाता है, जो नहीं बोलना चाहिए वह भी जो है बोल जाता है। और जब उसका गुस्सा शांत होता है तो बाद में पश्चाताप के अलावा उसके पास में कुछ भी नहीं बचता है। इसलिए जो है यदि क्रोध हमारे माथे पे चढ़ गया तो क्या होगा, हम मर गए, और हम क्रोध पर हावी हो गए तो हम तर गए। इसलिए अपने जीवन में अपने माथे पर कभी क्रोध मत चढ़ने देना। ये क्रोध जो है यदि माथे पर चढ़ गया तो फिर किसी का सगा नहीं होता है। इसलिए अपने जीवन में अपन क्रोध के ऊपर हावी हो जाए और क्रोध को नष्ट करें, क्योंकि हमारे तीर्थंकर जैसे महापुरुषों ने भी सबसे पहले अपने ऊपर क्रोध किया। क्रोध पर क्रोध करो, क्योंकि जो क्रोध पर क्रोध करता है यानी क्रोध को नष्ट करता है वह अपने जीवन में महान महान अवस्था को प्राप्त हो जाता है। इसलिए अपने जीवन में जब जब भी क्रोध आए तो अपने भीतर चुप्पी साध लेना, मौन रह जाना, किसी बात का प्रतिकार, किसी बात का उत्तर नहीं देना, तो जीवन में शांति ही शांति है। लेकिन आज इंसान की आदत है, हम चुप क्यों बैठे, हम तो ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। बस वहीं से जो है जीव अपने जीवन में अशांत हो जाता है, क्रोधी अवस्था को प्राप्त हो जाता है और वह अपने जीवन में निरंतर पाप कर्म का संचय करने लग जाता है। अपन देखते हैं कि लोग बाग जो हैं अपने बेटे बेटियों की शादी जब करते हैं तो क्या करते हैं, सबसे पहले गुण मिलाते हैं। हैं कितने गुण आते हैं? ज्यादा से ज्यादा व्यक्ति जो है 36 गुणों को देखता है कि 36 गुण दोनों में मिल जाए तो इनकी गृहस्थी बहुत अच्छी तरह से चलेगी। लेकिन जो है जहां 36 गुणों को मिला मिला करके व्यक्ति जो है अपने जीवन में वह अपने बेटे बेटियों की शादी करता है, लेकिन यदि 36 गुण नहीं मिले तो शादी नहीं करता है। यदि हर इंसान अपने जीवन में यदि अपना 36 इंच का सीना कर ले तो फिर उसे किसी प्रकार के गुणों को मिलाने की, गण को मिलाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। और जहां 36 इंच का सीना बन गया, इसका मतलब यह है कि उसका दाम्पत्य जीवन वह जो है सुखी रहता है। तो जहां 36 इंच का सीना उसी का कहलाता है जो दूसरों की गलतियों को माफ कर देता है, क्षमा कर देता है, वही 36 इंच का सीना उसका कहलाता है। हमारे महापुरुषों ने जिनके ऊपर नाना प्रकार के उपसर्ग आए, शत्रुओं ने नाना प्रकार से उनको बेर ले लेकर के उनको परेशान किया, लेकिन उन्होंने अपने 36 इंच के सीनों को उन्होंने नहीं छोड़ा और अपने जीवन में जो है उस 36 इंच सीने के माध्यम से अपने जीवन में जो है उन्होंने किसी प्रकार का कोई प्रतिकार नहीं किया। उन्होंने जो है गाली का जवाब गोली से नहीं दिया, शांत भाव से सहन करते रहे, जिसके कारण उनके कर्मों की निर्जरा होती चली गई। इसलिए जो है आज हम देखते हैं कि आज दाम्पत्य में बिखराव पैदा हो जाता है, वो इसी कारण से कि जो है आज व्यक्ति क्रोध के आवेश में आकर के अपने घर की दशा को बिगाड़ लेता है, अपने दाम्पत्य जीवन को दुखमय बना लेता है और यहाँ तक नौबत आ जाती है कि वो कोर्ट कचहरी में पहुंच जाता है और तलाक देने की बात कर लेता है। ये एक क्रोध का दुष्परिणाम। जहां क्रोध का ये दुष्परिणाम आज जो है व्यक्ति अपने भीतर सहन शक्ति नहीं होने के कारण वह अपने जीवन में इस प्रकार के अनेकों प्रकार के अनर्थ अपने जीवन के अंदर कर बैठता है। जहाँ पर क्षमा भाव नहीं होता है तो वहाँ पर तू तू मैं मैं वहाँ पर आ जाता है, और जहाँ तू तू मैं मैं होती है तो फिर व्यक्ति का जीवन वह दुखमय जो है वह दिखाई देने लगता है। इसलिए हमारा जीवन तू तू मैं मैं नहीं बने, हम जो है अपने जीवन में क्रोध को सहन करने की सामर्थ्य पैदा करें। हम दो रोटी खाते हैं, उस दो रोटी को हम हजम कर लेते हैं, तो क्रोध को हजम क्यों नहीं कर सकते?
इंसान अपने जीवन में जहां केवल आज जो है चार व्यक्तियों का परिवार दिखाई देता है, इन चार सदस्यों के बीच में भी जहां दाम्पत्य जीवन जहां क्रोध से ग्रसित दिखाई दे रहा है। और क्रोध पैदा क्यों हो रहा है? जैसा मैंने कहा था वैसा नहीं होने के कारण वह अपने जीवन में क्रोध को जन्म दे दिया करता है। और जहाँ पर एक बार क्रोध को जन्म दे दिया, जहाँ हमारी आकांक्षा की पूर्ति, हमारी महत्वाकांक्षा की पूर्ति जब तक हमारे जीवन में नहीं होती है, तो व्यक्ति के जीवन में जो है क्रोध उत्पन्न होता है। और फिर क्रोध में आकर के जो है वह अपने जीवन में न जाने कैसा कैसा काम कर लेता है। एक व्यक्ति, एक दंपति, दोनों जो हैं वह अपने जीवन में शांत स्वभाव के चल रहे थे। इधर जो कुछ बात को लेकर के दोनों में अनबन हो गई और अनबन होने के उपरांत जो है दोनों अलग-अलग कमरे में, दोनों का खाना अलग, दोनों का पीना अलग, दोनों का उठना अलग, दोनों का शयन कक्ष अलग। अब बेचारा घर के अंदर जो पप्पू था वो पप्पू अब क्या करें, किसके पास जाए? पापा के पास जाए तो पापा धक्का दे, तेरी मम्मा के पास जा, मम्मा के पास में जाए तो तेरे पापा के पास जा। अब बेचारा पप्पू क्या करे, अब बड़ी आसान सामंजस्य में पड़ गया। इधर जाओ तो ये, इधर जाओ तो वो, और दोनों एक दूसरे से नाराज। अब दोनों को प्रसन्न कैसे करना, ये बहुत बड़ा मुश्किल काम है। पति पत्नी को प्रसन्न करना ये हर किसी के वश की बात नहीं है, ये तो स्वयं ही कर सकते हैं। क्योंकि जहां दोनों उलझते हैं उन दोनों को ही सुलझना पड़ता है, तीसरा कोई इसका समाधान देने वाला नहीं होता है। लेकिन बेटा बेटा था, अब बेटा क्या करें? बेटे ने बुद्धि लगाई, क्योंकि आजकल के बेटे तो जो हैं बहुत बुद्धिमान हैं, प्रतिभावान हैं। अब जो ये मूर्ख बच्चे पैदा होना बंद हो गए, क्योंकि आजकल जो शिक्षा वैसी मिल रही है, कंप्यूटरी शिक्षा, टीवी की शिक्षा, मोबाइल की शिक्षा, लौकिक शिक्षा, दुनिया भर की शिक्षा जो है आज जो है उन संतानों को, बच्चों को अपने जीवन के अंदर मिल रही है। उनकी बुद्धि इतनी तीक्ष्ण हो चुकी है। जहाँ क्षमा का भाव होता है वहाँ पर इंसान के पास में सब कुछ होता है, क्योंकि व्यक्ति अपने हाथ में अंगारे को लेकर के यदि ये पूछे कि इस अंगारे की तासीर क्या है, तो वो अंगारा उस हाथ को ही जला देगा। क्योंकि क्रोध अंगारे की तरह है, उस अंगारे को हाथ में लेकर के उसकी तासीर मत पूछना, नहीं तो वो अंगारा तुम्हें जला देगा। इसलिए क्रोध करके अपने जीवन में स्वयं का अहित नहीं करना, क्योंकि अनादिकाल से जीव एक दूसरे के ऊपर क्रोध करता चला आ रहा है बिना प्रयोजन का। आज हम देखते हैं कि आज कई युवा लोग, युवतियां लोग जो हैं, दंपत्ति परिवार जो है आते हैं कि महाराज हमें गुस्सा बहुत आता है, गुस्सा बहुत आता है। अरे हम कहते हैं कि भाई तुम घर के अंदर चार आदमी हो, इन मीन साढ़े तीन आदमी हो, और तुम किसके ऊपर गुस्सा करते हो, किस बात के लिए गुस्सा करते हो? तुम्हारे पास में सब कुछ अनुकूल सामग्री है, सब कुछ सामग्री होने के उपरांत भी तुम अपने जीवन के अंदर चार आदमी, साढ़े तीन आदमी मिल करके नहीं रह सकते हो। जहां पचास का परिवार होता है, जहां हम पचास लोग, सत्तर लोग जो हैं हम साथ में रहते हैं, हमें तो कभी गुस्सा नहीं आता, और तुमको तो पल पल में गुस्सा आता है। बस थोड़ी सी बात, इसने मेरी बात को नहीं माना, इसने मेरी बात को नहीं माना, बस इतनी सी बात, और इस बात को लेकर के एक दूसरे के ऊपर जो है वे जो है क्रोध में आकर के जो है अपने जीवन में अनर्थ कर बैठते हैं, यहाँ तक कि सुसाइड करने को लिए तैयार हो जाते हैं, मर भी जाते हैं। इसलिए जो है ये क्रोध जो है हमारे भीतर सहन शक्ति को पैदा नहीं होने देता है। जहाँ व्यक्ति के जीवन में आज सहन शक्ति नहीं है, समझ शक्ति नहीं है, दोनों शक्ति नहीं है, इसलिए अपने जीवन में वह क्रोध को जन्म दे रहा है, और क्रोध को जन्म देने के कारण जो है वह अपने जीवन में नाना प्रकार के अनर्थों को कर लेता है। थोड़ा सा जीवन है, कितना जीवन रहा, हमारे जीवन का बहुभाग तो निकल गया है। पाँच दस पंद्रह बीस साल जिए नहीं जिए क्या पता। अभी हमने देखा इस कोविड के समय में कितने लोग दुनिया से चले गए, अच्छी अच्छी हस्तियां चली गई, सबका सब यहीं धरा रह गया, लेकिन साथ में लेकर के क्या गया? कुछ भी नहीं। इसलिए सोचो अपने जीवन के अंदर, आज के युवक युवतियों को, आज के बेटे बहू को, सास बहू को अपने जीवन के अंदर सोचना चाहिए कि हमें कितना सा जीवन जीना है, हम हिल मिल कर के रहें, हम जो है साथ साथ में रहें, और जो है अपने जीवन में क्षमा रखते हुए अपने जीवन में अपना कल्याण करें। यही क्षमा वाणी पर्व हमें अपने जीवन के अंदर संदेश देता है। आप सबके जीवन में क्षमा धर्म प्रकट हो, इन्हीं मंगलमय भावनाओं के साथ में जो है हम ये क्षमा वाणी सब जीवों से क्षमा याचना करते हैं। खम्मामी सब जीवाणम सव्वे जीवा खमंतु में मिट्टी में सब भूदेशो वेरम मध्यम न केण भी, क्योंकि क्षमा धर्म महान होता है। क्षमा मांग लेना तत्काल की तत्काल तो अपने जीवन में कोई कष्ट ही पैदा न हो। इन्हीं मंगलमय भावनाओं के साथ उत्तम क्षमा वाणी पर्व की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे परम गुरु भक्त परिवार।